हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Digestive Enzymes के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही Digestive Enzymes के टाइप्स को भी देखेंगे और वीडियो की एंड में एक अमेजिंग ट्रिक को भी देखेंगे जिससे हम सारे Digestive Enzymes को याद कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें जिससे हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फ्रेंड्स, वह Enzymes जो किसी भी फूड मटेरियल्स को डाइजेस्ट कराने में हेल्प करते हैं उन्हें Digestive Enzymes कहते हैं। Digestive Enzymes को तीन भागों में बांटा गया है। पहला Amylolytic Enzymes, दूसरा Proteolytic Enzymes, तीसरा Lipolytic Enzymes. तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपने पहले टाइप, टाइप की ओर। पहला टाइप क्या है? Amylolytic Enzymes. फ्रेंड्स, ये वह Enzymes हैं जो कार्बोहाइड्रेट टाइप्स के फूड को डाइजेस्ट कराने में हेल्प करते हैं। कार्बोहाइड्रेट फूड जैसे चावल, रोटी, तो इस तरह के फूड्स को जो Enzymes डाइजेस्ट कराने में हेल्प करते हैं उन्हें Amylolytic Enzymes कहते हैं। Amylolytic Enzymes में कुछ मेन Enzymes हैं जो मैं यहाँ लिखा हूँ, Sucrase, isomaltase, maltase, lactase and amylase. और भी होते हैं लेकिन ये पांचों मेन Amylolytic Enzymes हैं। फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने दूसरे टाइप्स ऑफ Digestive Enzymes में। तो दूसरा टाइप्स है Proteolytic Enzymes. ये वह Enzymes हैं जो प्रोटीन टाइप्स के फूड को डाइजेस्ट कराने में हेल्प करते हैं। प्रोटीन टाइप्स फूड जैसे मिल्क, सोयाबीन वगैरह वगैरह। फ्रेंड्स, Proteolytic Enzymes का तीन मेन Enzymes है और वो ये है Trypsin, रेनिन, पेप्सिन। अब हम चलते हैं अपने तीसरे टाइप्स के Enzyme की ओर। ये वह Enzyme है जो डा-, अ, फैट टाइप्स के फूड को डाइजेस्ट कराने में हेल्प करते हैं। फैट टाइप्स फूड जैसे meat, butter, ETC. Friends, I hope कि आपको तीनों types of digestive enzyme समझ में आ गए होंगे। तो चलते हैं हम अपनी ट्रिक की ओर जिसे सारे Digestive Enzymes को याद करेंगे। फ्रेंड्स, ट्रिक बस एक छोटा सा सेंटेंस है और वो ये सेंट-, वो ये सेंटेंस है, शिमला टीआरपी लाई। शिमला नाम की कोई लड़की है और उनकी माँ उनसे कहती है कि तुम टीआरपी लाई। फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, सारे लेटर्स को अलग-अलग करके लिखेंगे। तो पहले क्या है, शिमला है, तो शिमला को अलग अलग करके, तो मैं यहाँ पहले से ही अलग करके रखा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बने। और एक तरफ टीआरपी और फिर एक तरफ क्या इधर एल आई, माने शिमला हो गया आपका Amylolytic Enzyme, टिप टीआरपी हो गया Proteolytic Enzyme और एल आई हो गया क्या Lipolytic Enzyme. चलिए अब सारे लेटर्स को इंडिविजुअली देखते हैं। तो पहले क्या है, एस, एस से Sucrase, आई, आई से आइसोमोल्टेज, एम से Maltase, एल से लैक्टेज, ए से एमाइलेज। दूसरे तरफ देखते हैं टीआरपी, टी से Trypsin, आर से रेनिन, पी से पेप्सिन और लिपोलाइटिक में क्या है, लाई है, तो लाई से Lipase. हो गया ना फ्रेंड्स चुटकी में याद। इसके बावजूद भी अगर आपको कोई डाउट हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करें।